हेलो फ्रेंड्स, आज मैंने gud ka daliya बनाया है जो कि विशुद्ध भारतीय भोजन है और ये बहुत अच्छी मिठाई मानी जाती है जो इजीली बन जाती है। इसको बनाना बहुत ही आसान है और ये स्वादिष्ट भी लगती है और हलवे से अच्छा ऑप्शन है। इसके लिए एक कटोरी दलिए को मैंने दो तीन चम्मच घी में भून लिया है, थोड़ा डार्क भूरा होने तक। इसमें अच्छा भुना हुआ दलिया ही अच्छा लगता है। और अब इसमें मैंने एक कटोरी दलिए में तीन कटोरी पानी डाला है। फ्रेंड्स, इसमें बहुत से लोग दो कटोरी पानी भी डालते हैं, लेकिन वो फिर चाशनी बनाकर डालते हैं, इसलिए वो उसमें दो कटोरी पानी डालते हैं। मुझे चाशनी नहीं बनानी, इसलिए मैंने तीन कटोरी पानी डाल के इसमें दो सीटी लगा ली है। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये बन गया है मेरा दलिया। बिल्कुल मुझे इसी कंसिस्टेंसी में चाहिए। और अब मैंने आधा से ज़्यादा कट, आधे कटोरी से ज़्यादा गुड़ को काट के इसमें डाल दिया है। ये देखिए, और इसको अच्छे से मिला लेंगे। ये गरम-गरम में ये गुड़ साथ के साथ ही पिघल जाएगा। और इसके अंदर ये इलायची डाला है। फ्रेंड्स, इसमें कई लोग नारियल भी कस के डालते हैं या डेसिकेटेड नारियल भी डालते हैं भून के। कुछ लोग इसमें तिल भी डाल देते हैं। ये अपना अपना फ्लेवर होता है। मुझे ये सिंपल ही ऐसे बहुत अच्छा लगता है और इसकी तासीर भी ठंड में बहुत लाभदायक होती है। ये गर्मी करता है और ये सर्दी में गुड़ खाने का बहुत अच्छा उपाय है। आप इसको बना लें, हलवे से अच्छा ऑप्शन लगता है मुझे ये। और इसको राजस्थान में कढ़ी और गट्टे की सब्ज़ी के साथ खूब खाया जाता है। और ये देखिए, इसमें मैंने थोड़ा सा घी मिलाया है जिससे कि ये और स्वादिष्ट लगे। घी मिलाना पूर्णतः आपके ऊपर निर्भर है, अगर आप नहीं डालना चाहते तो ना डालें, लेकिन हम लोग इसी तरह मिलाकर खाते हैं। इसमें बार-बार घी मिलाते हैं तो उसमें बहुत अच्छा घी का स्वाद आता है। और मैंने इसको फिर एक सीटी लगा के पका लिया है तेज़ आंच पे और उसको तुरंत ही खोल लिया और अब मैं इसको सर्व कर रही हूँ। आपके पास टाइम हो तो आप इसको ऐसे ही बंद करके रख दें तो भी ये अपने आप पक जाएगा, लेकिन मुझे जल्दी थी इसलिए मैंने इसको एक सीटी लगा ली है। और इसमें अब थोड़ा सा घी और लगा रही हूँ क्योंकि भगवान को घी का भोग बहुत अच्छा पसंद आता है। और इसमें थोड़े से मेवे अपनी मर्ज़ी अनुसार डाले हैं। और आप ये देखिए, आप ये भगवान के भोग लगाने के लिए जा रही हूँ। देखिए फ्रेंड्स, और ये मैंने भोग रखा लगा दिया है भगवान को। और आप भी बताइएगा कि आप ये किस तरह से बनाते हैं और बनाएं और मुझे बताएं कि कैसा लगा आपको ये इस तरीके से दलिया बनाना, और ताकि मुझे मोटिवेशन मिलता रहे इसके लिए। ये देखिए फ्रेंड्स, दिखने में भी अच्छा लग रहा है और ये खाने में भी इतना ही स्वादिष्ट है। और इसको आप गर्म भी खा सकते हैं और आप इसको ठंडा भी खा सकते हैं। राजस्थान में तो ये बहुत ज़्यादा खाया जाता है, किसी भी शुभ अवसर पे ज़रूर दलिया बनता है। कई लोग इसमें थोड़ा सा मावा भी मिला देते हैं इसको रिच करने के लिए, लेकिन हम इसको ऐसे ही बनाते हैं। धन्यवाद।